गाइस, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि अगर आपका पासपोर्ट कहीं गायब हो गया है या फिर एक्सपायर होने वाला है तो उसे दोबारा से कैसे रीइशू करते हैं या उसे दोबारा से कैसे बना सकते हैं। गाइस, अब आप ये सोच रहे होंगे कि बनाना कैसे है, तो आप बिल्कुल ही परेशान मत होइए। आप अपने मोबाइल फोन के जरिए ही बहुत ही आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। बस आपको करना क्या है, हमारी वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक का देखना है। अगर आप शुरू से लेके लास्ट तक वीडियो देख लेते हैं, मैं वादा करता हूं कि आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आप अपने मोबाइल फोन या फिर आपके पास कोई कंप्यूटर है तो उसके जरिए आप बहुत ही आसानी के साथ खुद से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिएगा इस वीडियो को ज्यादा समय ना लगाते हुए शुरू करते हैं।
गाइस, सबसे पहले हमें पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट को ओपन करके लॉगिन कर लेना है। हम यहाँ पे पासपोर्ट सेवा की वेबसाइट को लॉगिन किए हुए हैं और यहाँ पे अप्लाई फ्रेश पासपोर्ट या री इशू ऑफ पासपोर्ट पे कर देते हैं क्लिक। यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे पीसीसी, यहाँ पे अलग-अलग जितने भी कैटेगरी हैं सारे कैटेगरी यहाँ पे शो हो रहे हैं, लेकिन मैं री इशू कर रहा हूँ इसलिए apply for fresh passport and reissue of passport पे कर देना है हमें क्लिक। देखिए इस पर क्लिक कर देने के बाद गाइज यहाँ पे देखिए दो तरह का खुल करके आता है, एक तो ऑनलाइन और दूसरा ऑफलाइन। ऑफलाइन में गाइज हमें फॉर्म को हाथ से फिल करके अपलोड करना होता है, इसलिए हम ऑफलाइन फॉर्म को फिलअप नहीं करेंगे, ऑनलाइन करेंगे। तो चलिए यहाँ पे क्लिक here for online पे कर देते हैं क्लिक। उसके बाद से क्या करना है गाइज, यहाँ पे स्टेट को अपने सेलेक्ट कर लेना है। जिस भी स्टेट से हैं आप अपने स्टेट को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से फिर हमें अपने डिस्ट्रिक्ट यानी अपने ज़िला को सेलेक्ट करना है। चलिए यहाँ पे ज़िला को भी सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद से गाइज अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है पासपोर्ट टाइप, तो यहाँ पे हम फ्रेश के लिए नहीं बना रहे हैं, री इशू के लिए कर रहे हैं, इसलिए री इशू पे कर देंगे क्लिक। और उसके बाद से गाइज यहाँ पे रीजन पूछ रहा है किस रीजन से आप री इशू करना चाहते हैं, तो आप अपने रीजन को देख लीजिएगा, आपका जो भी रीजन होगा आप उस रीजन को सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर पासपोर्ट डैमेज है तो इसको सेलेक्ट करना है, अगर गायब हो गया है तो इसको सेलेक्ट करना है। लेकिन हमारा पासपोर्ट गाइज एक्सपायर होने वाला है, दो से तीन महीना बचा हुआ है एक्सपायर होने के लिए, इसलिए हमने वैलिडिटी एक्सपायर को सिलेक्ट किया हुआ है। अब यहाँ पे नॉर्मल 36 पेज तीनों को सेलेक्ट कर लेने के बाद नेक्स्ट कर देना है। अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर होने वाला है तो गाइज इस जो मैं स्टेप बता रहा हूँ इस स्टेप को फॉलो करिएगा।
अब देखिए गाइज यहाँ पे आपका नेम पूछ रहा है, तो आप अपने पासपोर्ट से देख करके यहाँ पे गिवन नेम में डाल दीजिए। उसके बाद से यहाँ पे सर नेम डालना है, जेंडर आपको डाल देना है जो भी है। उसके बाद से यहाँ पे पूछ रहा है क्या आप किसी और नाम से जाने जाते हैं, तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। उसके बाद से गाइज यहाँ पर भी आपको नो कर देना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है तो डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आप इंडिया से बाहर के हैं, तो यहाँ पे नो कर देना है। यहाँ पे आपको अपने सिटी या फिर अपने गांव का नाम यहाँ पे डाल देना है। अगर आप अपने ज़िले का नाम भी डाल देते हैं तभी कोई दिक्कत नहीं है, गांव का नाम डालते हैं तभी भी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए थोड़ा सा और नीचे आते हैं। यहाँ पे अपने स्टेट को डाल दीजिएगा। स्टेट आपका जो भी है, मैं उत्तर प्रदेश से हूँ इसलिए हमने उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद से आप जिस ज़िले से हैं अपने ज़िले को सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको मैरिटल स्टेटस पे आना है, आपको इसमें से सेलेक्ट कर लेना है। आप जो भी हैं, सिंगल हैं तो सिंगल सेलेक्ट करिए, नहीं तो ये मैरिड हैं गाइस, इसलिए हमने यहाँ पे मैरिड को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद से यहाँ पे देखिए सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, तो यहाँ पे बर्थ ही रहने देना है। पैन कार्ड अगर आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। वोटर आईडी कार्ड अगर है तो डालिए, नहीं तो इसको भी आप छोड़ सकते हैं। चलिए एम्प्लॉयमेंट टाइप में आप जो भी हैं यहाँ पे ये सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड हम कर देंगे। आप स्टूडेंट या जो भी हैं प्राइवेट एम्प्लॉयड हैं जो भी हैं गाइज आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड कर दिए हैं। उसके बाद से गाइज यहाँ पे अगर आप माइनर हैं तो यस करिएगा, अन्यथा नो कर दीजिएगा गाइज। और यहाँ पे देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांग रहा है, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में गाइज ये बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं हैं, तो इसलिए यहाँ पे चलिए यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे देखिए सेवन्थ पास और लेस पे कर देना है क्लिक। अगर आप टेंथ पास हैं, टेंथ का सर्टिफिकेट है तो इस पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ग्रेजुएट हैं तो ग्रेजुएट। चलिए यहाँ सेवन्थ पास और लेस कर देते हैं। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप नॉन ई सी आर कैटेगरी में आते हैं, तो नहीं गाइज ये नॉन ई सी आर कैटेगरी में नहीं आते हैं, इसलिए यहाँ पे नो कर देना है हमको। अगर टेंथ का मार्कशीट होता तो यस करते, यहाँ पे टेंथ का मार्कशीट इनके पास नहीं है, बिल्कुल ही पढ़े लिखे नहीं हैं, इसलिए हमने यहाँ पे यस नहीं किया है, नो कर दिया है। यहाँ पे देखिए इन दोनों ऑप्शन को छोड़ना है, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। उसके बाद से गाइज यहाँ पे यस पे क्लिक करके सेव माई डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। सेव माई डिटेल्स पे गाइज हमेशा क्लिक करते जाना है। आपका डिटेल्स अगर इंटरनेट की वजह से कट जाता है तो डिटेल्स पूरा सेव रहेगा, फिर वहीं से आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पे नो कर दीजिएगा और यहाँ पे सेव माई डिटेल्स पे कर दीजिएगा क्लिक। यहाँ पे देखिए आपका डिटेल सक्सेसफुली सेव हो गया है।
अब यहाँ पे गाइज क्या करना है, चलिए यहाँ पे अब नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए फैमिली डिटेल्स खुल करके आ गया है। अब फैमिली डिटेल्स में यहाँ पे देखिए फादर्स नेम, यहाँ पे फादर्स का फर्स्ट नेम आपको डालना है, उसके बाद से यहाँ पे लास्ट नेम डालना है। यहाँ पे मदर का फर्स्ट नेम, लास्ट नेम। अगर गार्जियन को आपको छोड़ देना है गाइज, यहाँ पे स्पाउस आप अपने पति या पत्नी का नाम यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों डाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए फर्स्ट नेम आपको डालना है और यहाँ पे लास्ट नेम डाल देना है। तो चलिए ये सब कुछ डाल के ये सब कुछ डाल करके सेव माई डिटेल्स पे कर देना है क्लिक। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे फिर से सेव हो जाएगा और फिर नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर देने के बाद अब क्या करना है गाइज, यहाँ पे यहाँ पे सबसे ऊपर देखिए, यहाँ पे यहाँ का पूछ रहा है कि आपका present address out of India में नहीं है ना, तो यहाँ पे नो कर देना है और यहाँ पे हाउस एंड स्ट्रीट नेम यहाँ पे डाल देना है, यानी आप अपना हाउस नंबर भी डाल सकते हैं इसमें। और यहाँ पे देखिए विलेज इसमें डाल देना है और उसके बाद से यहाँ पे स्टेट, डिस्ट्रिक्ट एंड यहाँ पे आपको अपना पुलिस स्टेशन भी सिलेक्ट कर लेना है। तो जो भी पुलिस स्टेशन पड़ेगा आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से यहाँ पे देखिए पिन कोड इसमें डाल देना है और इसमें मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। यहाँ पे टेलीफोन नंबर को छोड़ दीजिएगा, ईमेल आईडी डालना ज़रूरी है गाइस, इसमें आप अपना एक ईमेल एड्रेस डाल दीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका प्रेजेंट और परमानेंट दोनों एड्रेस सेम है, जी हाँ सेम है, इसलिए यहाँ पे दोनों में यस कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे यस करते हैं, फिर यहाँ पर भी आपको यस कर देना है। देखिए यहाँ पे नीचे भी पूछ रहा है तो इस पर भी यस कर देना है, दोनों एड्रेस सेम है। अब यहाँ पे सेव माई डिटेल्स अब ओके कर देना है, ये भी सेव हो गया। अब चलिए फिर से करते हैं नेक्स्ट और करते हैं ओके। अब यहाँ पे गाइज इमरजेंसी कॉन्टैक्ट खुल करके आ गया है। अब इसमें क्या करना है, इसमें जिसका पासपोर्ट आप ऑनलाइन कर रहे हैं उसका नेम एंड उसका एड्रेस दोनों डाल देना है। और उसके बाद से गाइज इसमें मोबाइल नंबर में यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। बस गाइज इसमें दो चीज़ें डालना है, बाकी आपको इसमें छोड़ देना है। अगर ईमेल आईडी है तो इसमें डाल दीजिएगा। तो चलिए गाइज अब क्या करते हैं, यहाँ पे चलिए सेव माई डिटेल्स पे करते हैं क्लिक और उसके बाद से फिर करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट कर देने के बाद अब क्या करना है गाइज, यहाँ पे देखिए पूछ रहा है कि पहले वाला जो, जो आपका पासपोर्ट है, पहले वाले पासपोर्ट का डिटेल्स इसमें आपको डालना है। यहाँ पे पासपोर्ट नंबर, यहाँ पे date of issue, date of expiry और यहाँ पे पैलेस ऑफ इशू यानी कहाँ से इशू हुआ था। उसके बाद से गाइज फाइल नंबर इसमें डालना है, फाइल नंबर है तो डाल दीजिए, अन्यथा आप इसको छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका डिटेल्स गाइज अगर आपके पास है, यानी पासपोर्ट अगर आपका गायब नहीं हुआ है, डिटेल्स उसका सारा आपके पास है, तो यहाँ पे डिटेल्स अवेलेबल पे कर देना है क्लिक।
और उसके बाद से फिर से वही passport number, date of issue, date of expiry, place of issue, ये सब डाल देना है और फिर कर देना है सेव माई डिटेल्स पे क्लिक। और गाइज यहाँ पे पूछ रहा है इससे पहले कि आपने कभी पासपोर्ट अप्लाई किया था और इशू नहीं हुआ, तो यहाँ पे आपको नो कर देना है। अब चलिए सब डाल के सेव करके नेक्स्ट हमने कर दिया है। फिर उसके बाद से गाइज यहाँ पे देखिए डिटेल्स आ गया, आप पढ़ना चाहते हैं तो इसको पढ़ सकते हैं, अन्यथा सबको नो कर दीजिएगा। मैं तो बोलूँगा गाइज आप एक बार पढ़ लीजिएगा, उसके बाद से नो करिएगा। मैंने सबको नो कर दिया है। उसके बाद से फिर से यहाँ पे सेव माई डिटेल्स पे कर देना है क्लिक और यहाँ पे फिर कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट जैसे ही करेंगे यहाँ पे देखिए हमारा डिटेल्स खुल करके आ गया है। जैसे पासपोर्ट होता है वैसा ही डिटेल्स बिल्कुल खुल करके आया है। आप सब कुछ एक बार मैच करा लीजिएगा बढ़िया से और तब जाके आप नेक्स्ट करिएगा, नहीं तो प्रीव्यू पे क्लिक करके आप उसको सुधार कर लीजिएगा जो चीज़ गलत हुआ है। तो चलिए हमारा सब कुछ सही था इसलिए हमने यहाँ पे नेक्स्ट कर दिया था। अब गाइज यहाँ पे देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन का यहाँ पे ऑप्शन खुल करके आ गया है। यहाँ पे दो प्रूफ हमें देना पड़ेगा, प्रूफ ऑफ बर्थ और एक देना पड़ेगा। तो चलिए प्रूफ ऑफ बर्थ में हम क्या देंगे, यहाँ पे चलिए प्रूफ ऑफ बर्थ में आधार कार्ड है, इसको हम लगा देते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं गाइज, आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं इसमें से। अगर आधार कार्ड है तो आधार कार्ड ही लगाइए, सबसे बेटर रहेगा। तो चलिए यहाँ पे हम प्रूफ ऑफ बर्थ में आधार कार्ड लगा देते हैं। और उसके बाद से गाइज यहाँ पे नीचे आते हैं, देखिए proof of present residential address, यानी दूसरा हमें एड्रेस प्रूफ देना है, इसमें भी हम अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं। तो चलिए इसमें भी हम आधार कार्ड ही लगा देंगे गाइज, दूसरा डॉक्यूमेंट लगाने का ज़रूरत नहीं है, आधार कार्ड ही इसमें भी हम लगा देते हैं। ये रहा आधार कार्ड। और उसके बाद से गाइज क्या करना है, आते हैं थोड़ा सा नीचे और यहाँ पे गाइज एसएमएस पूछ रहा है कि आपको एसएमएस सर्विस चाहिए चाहिए तो यस, अन्यथा नो कर दीजिए। हम यहाँ पे नो कर दिए हैं। आते हैं थोड़ा सा नीचे और यहाँ पे देखिए पैलेस, पैलेस में आप अपने ज़िले का नाम डाल दीजिएगा। चलिए हम यहाँ पे गोरखपुर डाल देते हैं। हमने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल दिया है। अब यहाँ पे I agree पे करते हैं क्लिक। अब फिर से कर देते हैं सेव माई डिटेल्स पे क्लिक। देखिए हमारा डिटेल्स सक्सेसफुली सेव हो गया है। अब आते हैं थोड़ा सा नीचे फिर से। अब यहाँ पे देखिए प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके आपको प्रीव्यू करके देख लेना है। गाइस आप प्रीव्यू करके बढ़िया से देख लीजिएगा, अगर कोई भी डिटेल्स आपका गलत है तो उसको फिर से सुधार कर लीजिएगा, तब जाके आप फाइनल सबमिट करिएगा। चलिए हम सब कुछ यहाँ पे मिला लेते हैं। हमने गाइज गाइज हमने सब कुछ सही सही मिला लिया है, हमारा कोई भी चीज़ गलत नहीं था, इसलिए अब यहाँ पे हम फाइनल सबमिट करने वाले हैं। तो देखिए सबमिट फॉर्म पे करना है क्लिक।
सबमिट फॉर्म पे जैसे ही हमने क्लिक किया गाइज, ये देखिए हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया। अब यहाँ पे पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे कर देते हैं क्लिक, यानी अब हमें पेमेंट करना है। अब पेमेंट का देखिएगा यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑनलाइन पेमेंट वाले पे करते हैं क्लिक। यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग, आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं। चलिए आप नेक्स्ट कर देते हैं। अब देखिए गाइज यहाँ पे देखिए पूछ रहा है कि अपॉइंटमेंट आप सेलेक्ट कर लीजिए। नीचे आते हैं, आपको कहाँ के लिए, मैं गोरखपुर के लिए बुक कर रहा हूँ तो यहाँ पे हमने गोरखपुर को सिलेक्ट कर दिया है। आप सेलेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से जहाँ के लिए भी कर रहे हो। उसके बाद से अब यहाँ पे पूरा डिटेल्स एक बार और मैच करा लीजिएगा। यहाँ पे देखिए चार्ज दिखा रहा है, जो चार्ज आपका कटेगा वो यहाँ पे सबसे जल्दी में बता रहा है गाइज। यहाँ पे जो सबसे जल्दी में डेट मिला है कैलेंडर पे क्लिक करिए। यहाँ पे देखिए पाँच तारीख दिखा रहा है, सबसे जल्दी में डेट हमें मिल रहा है। जो ग्रीन वाला है डेट अवेलेबल है। चलिए पाँच तारीख में ही बुक कर देते हैं। पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे करते हैं क्लिक। थोड़ा समय लगेगा गाइज। देखिए खुल करके आ गया पेमेंट गेटवे। अब यहाँ पे देखिए कई सारे ऑप्शंस खुल गए हैं। नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो यहाँ से कर दीजिए, अगर कोई बैंक है तो यहाँ से करिए। अगर आपके पास कोई कार्ड है स्टेट बैंक का तो यहाँ से करिए, अदर किसी बैंक का है तो यहाँ से कर सकते हैं, अन्यथा सारे क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस इसमें दिए गए हैं। अगर आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। तो चलिए गाइज हम यूपीआई से ही पेमेंट कर दे रहे हैं। और उसके बाद से गाइज यहाँ पे पूछा है क्यू आर कोड से करना चाहते हैं कि वीपीए से करना चाहते हैं। वीपीए पे करते हैं क्लिक, और अगर क्यू आर कोड से करना चाहते हैं तो क्यू आर कोड से भी कर सकते हैं। मैं वीपीएस से ही करूँगा गाइज। अब यहाँ पे वीपीआई आईडी डाल देना है और ओके कर देना है। देखिए गाइज हमने डाल दिया। अब देखिए यहाँ पे हमारा टाइमिंग चलना स्टार्ट हो गया है। मैं यूपीआई से पेमेंट कर रहा हूँ फ़ोनपे से। अभी हमारा जैसे ही पेमेंट कंप्लीट होगा उसके बाद से ये आगे लेकर के जाएगा। गाइस थोड़ा समय हमें लग रहा है पेमेंट करने में, इसलिए क्योंकि नोटिफिकेशन थोड़ा लेट ले रहा है, नोटिफिकेशन अभी आया नहीं है। नोटिफिकेशन जैसे ही आता फिर पेमेंट डन करते हैं।
और गाइज हमने वीपीए से पेमेंट नहीं किया गाइज, मैं क्यूआर कोड से ही पेमेंट किया हूँ, मैं वीपीए से पेमेंट नहीं किया हूँ। ये तो मैं पहले भी आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि स्कैन करके इसमें पेमेंट करना होता है, इसलिए मैं क्यूआर कोड से पेमेंट कर रहा हूँ। देखिए गाइज हमारा पेमेंट सक्सेसफुली हो गया है। क्यूआर कोड से मैंने पेमेंट किया तो तुरंत पेमेंट हमारा हो गया। और यहाँ पे देखिए हमें रिसिप्ट मिल गया। अब यहाँ पे देखिए 10 सेकेंड हमको वेट करना है गाइज, बिल्कुल ही आपको कट नहीं करना है। अगर आप कोई चीज़ काट देते हैं तो आपको दिक्कत होगा, तो विंडो को बिल्कुल ही कट मत करिएगा, थोड़ा समय वेट करिए। अभी देखिएगा जी ये लॉग आउट हो, हो चुका है। चलिए फिर से हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं फटाक से। हमने लॉगिन कर लिया है गाइज। अब view save and submit application पे करते हैं क्लिक। गाइज हमारा पेमेंट तो कट चुका था, अब देखते हैं क्या हुआ। यहाँ पे देखिए शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे करते हैं क्लिक, फिर से करते हैं नेक्स्ट। देखते हैं हमसे फिर से दोबारा से पेमेंट मांगता है या नहीं गाइज, क्योंकि हमें रिसिप्ट नहीं मिल पाया था पेमेंट का। और यहाँ से फिर से हम डेट को सिलेक्ट करते हैं और फिर से यहाँ पे बुक अपॉइंटमेंट पे करते हैं क्लिक। यहाँ पे देखिए गाइज यहाँ पे ऑप्शंस खुल करके आ गया है कि हमारा सक्सेसफुली बुक हो गया गाइज, डायरेक्ट हमारा बुक हो गया, हमारा हमारा पेमेंट हो गया था, हमें दोबारा पेमेंट करने का ज़रूरत नहीं पड़ा। तो चलिए अब यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा ऑप्शन खुल करके आ गया है। अब यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट पे क्लिक करके हम इस रिसिप्ट को प्रिंट कर लेंगे, जिसको लेके हमें पासपोर्ट ऑफिस जाना पड़ेगा। यहाँ पे सब कुछ आ गया। चलिए गाइज अब यहाँ पे प्रिंट पे करते हैं, ओके करते हैं। अब गाइज हमें अपना पुराना पासपोर्ट लेना है और आधार कार्ड लेकर के बस ये दो डॉक्यूमेंट लेकर के हमें पासपोर्ट ऑफिस जाना पड़ेगा। और, और गाइज ये जो तीसरा ये जो रिसिप्ट है इसको भी लेके जाना पड़ेगा। बस ये तीन डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना पड़ेगा और आपका पासपोर्ट री इशू हो जाएगा। अब कोई भी दिक्कत गाइज आपको आती है तो कमेंट करके ज़रूर से हमसे पूछ लीजिएगा, और अगर कोई बात समझ में ना आया हो तो भी कमेंट करके पूछिएगा। गाइज वीडियो को स्टेप बाय स्टेप हमने बनाया है, बिल्कुल ही वीडियो को स्किप नहीं किया था, इसलिए वीडियो काफ़ी बड़ी बन गई। आशा करता हूँ गाइज आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो एक बार फिर से बोल रहा हूँ, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, ज़रूर से पूछ लीजिएगा।